Hello guys, मैं आशीष, welcome आपका GARHWALI PANDA चैनल में। इंजीनियरिंग ग्राफिक्स पार्ट 2 में अभी तक हमने बटरेस THREAD बनाई है, फिर हमने KNUCKLE THREAD बनाई है और then हमने सेलर THREAD बनाई है। आज हम बनाएंगे B.A. THREAD, जिसको हम कहते हैं ब्रिटिश एसोसिएटेड THREAD. ठीक है गाइस, ड्राइंग स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा कि आप जो भी ड्राइंग बनाएं आप स्टार्टिंग से बनाएं। ऐसा नहीं हो कि आप बीच की कोई भी वीडियो देख रहे हैं उसके बाद ड्राइंग बनाएं तो आपकी समझ में उतना नहीं आएगा। आपको शुरू से जो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाएंगे वहाँ आपको सीरीज़ दिख जाएगी इंजीनियरिंग ग्राफिक्स पार्ट 2 की, वहीं प्लेलिस्ट से आप सीरीज़ को कंटिन्यू करें और शुरू से आखिरी तक बढ़ें। कहीं भी बीच से कोई भी लेक्चर मत उठाइए क्योंकि फिर वो आपके समझ में नहीं आएगा। तो गाइस हम स्टार्ट करते हैं आज B.A. THREAD यानी ब्रिटिश एसोसिएटेड THREAD. तो गाइस जैसा आपको दिख रहा है B.A. THREAD हमें दिखने में ऐसी होती है। ठीक है गाइस, तो हम अब इसको डायरेक्ट बनाना शुरू करते हैं जैसे अभी तक हमने सारी थ्रेडें बनाई हैं। मैं ये भी कहना चाहूँगा गाइस, जो भी इस वीडियोस को देख रहे हैं अगर वो इंग्लिश मीडियम के और उनके कहीं भी समझ में नहीं आ रहा है, जो मेरा नंबर आपको शो हो रहा है आप उस पर मुझे व्हाट्सअप करके कोई भी चीज़ें पूछ सकते हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं गाइस ब्रिटिश एसोसिएटेड THREAD की B.A. THREAD हम बनाते हैं कैसे हैं। गाइस अब हम बनाना शुरू करते हैं B.A. THREAD, जिसको हम कहते हैं ब्रिटिश एसोसिएटेड THREAD. इसमें भी हमें फार्मूले याद करने पड़ेंगे, इसके फार्मूले भी अलग होते हैं। जैसे बटर्स का फार्मूला अलग था, नकल का फार्मूला अलग था, सेलर THREAD का फार्मूला अलग था, वैसे ही B.A. का फार्मूला अलग होगा। इसमें पिच जनरली आएगा कि आपको बस ये THREAD ड्रॉ करके दिखानी है, तो पिच आपको खुद माननी पड़ेगी। पिच के बेसिस पे आपका डी निकलेगा। डी का फार्मूला होता है इसमें 1.136 P, और वैसे ही यहाँ पे थीटा आएगा 47.5 डिग्री और कटिंग आती है इसमें 0.236 D। ठीक है गाइस, जिसके पास बुक्स नहीं भी है तो वो अगर खाली इन वीडियोस को भी देखेगा तो उसको बुक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो डायरेक्ट पेपर उसको दे सकता है वीडियो देख के भी। तो ज़रूरी नहीं आपको आपके पास BD पढ़ने के लिए या ED पढ़ने के लिए, जो भी सब्जेक्ट मैं पढ़ाता हूँ सारे सब्जेक्ट पढ़ने के लिए बुक हो, आप डायरेक्ट भी इन क्वेश्चन को कर सकते हैं। और किसी को ज़्यादा क्वेश्चन करने हो तो मुझे आप व्हाट्सएप करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि हमें और क्वेश्चन या और एक्सरसाइज दे, तो आप मुझे जो नंबर आपको शो हो रहा है उस पर मुझसे क्वेश्चन आंसरिंग पूछ सकते हैं। बाकी तो गाइस हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे पिच हमने खुद से 5 सेंटीमीटर यहाँ रख दी। मैं जनरली 5 ही लेता हूँ पिच जब हमें खुद से ड्रॉ करना होता है। डी बराबर है 1.136, तो 1.136 पी हमारा कितना है यहाँ पे 5, इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 5.68 सेंटीमीटर। अब हम यहाँ पे डी पे भी, डी की वैल्यू जो 5.68 है वो हमें यहाँ पे रखनी है क्योंकि कटिंग का फॉर्मूला है 0.236 डी, तो 0.236 डी, डी हमारे पास 5.68। तो गाइस जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 1.34 सेंटीमीटर। ठीक है गाइस, तो हम यहाँ पे अब ड्रॉ करना शुरू करते हैं B.A. THREAD। B.A. THREAD भी आपका सेलर THREAD की तरह ही बनता है। सब मोस्टली सारी THREAD का आपका पैटर्न सेम ही होता है। शुरुआत में हम एक गाइडलाइन खींचेंगे, फिर हमारी डेप्थ है 5.6, तो 5.6 पे हम पैरेलली गाइडलाइन और खींचेंगे।
और मैंने आपको बताया था जहाँ पे ये गाइडलाइन शुरू होगी वहीं से ये गाइडलाइन भी शुरू होनी चाहिए। तो एक बार हम इसकी सीध नाप लेंगे, ठीक है गाइस। अब स्टार्टिंग से जैसे हमारे पिच 5 है तो हमें 2.5-2.5 सेंटीमीटर पे डॉटेड लगाने हैं, तो ये आपको बार बार याद रखना होगा। और यहाँ पे हमें अब वर्टिकल लाइन ड्रॉ करनी होगी। अब जैसे मैंने आपको बताया था टॉप से लेकर बॉटम और बॉटम से टॉप, ऐसे में इसको ड्रॉ करते रहना है, वो भी लाइट पेंसिल से। मैं जनरली अप्सरा की 0.5 या कैमल की 0.5 यूज़ करता हूँ। आप चाहो तो H2H और HB pencil use कर सकते हैं। वैसे ड्राइंग बनाने के लिए सबसे अच्छी पेंसिल सिविल और मैकेनिकल वालों के लिए यही है, कैमल की 0.5 यहाँ पे लिखा हुआ भी है इसमें 0.5। तो अब हम यहाँ पे जब हमारी ड्राइंग ड्रॉ हो चुकी है, इसके बाद हम यहाँ पे कटिंग 1.3 टॉप और बॉटम से 1.3 और 1.3 के डॉटेड लेंगे और यहाँ पे लाइट लाइन खींचेंगे एक और ऊपर से भी एक लाइट लाइन खींचेंगे। हमें पता है कि हमारी THREAD इनके बीच में बनती है। इसके बाद जो इसमें कटिंग आती है वो बटरस की तरह ना आगे आती है अलग से। बटरस में आपकी कटिंग जो आती थी फ्लैट आती थी, इसमें आपकी कटिंग राउंड में आएगी। आपको खुद अपने हाथ से थोड़ा नीचे से स्टार्ट करते हुए सर्कल को राउंड देना है THREAD को, जिसका टॉप पोर्शन इसका यहाँ पे मिले। ऐसी जो आप यहाँ पे सर्कल दोगे इसका टॉप पोर्शन यहाँ पे मिले। फ्री हैंड आपको इसको घुमाना होगा, वैसे आपको यहाँ पे से इसको ऐसे तरीके से घुमाना होगा। ये आपके फ्री हैंड और प्रैक्टिस पे डिपेंड करेगा आप इसको कितना अच्छा आर्क यहाँ पे घुमाते हो। तो इस तरीके से इसमें आर्क लगते हैं टॉप और बॉटम में, ठीक है गाइस। और अब इन दोनों लाइनों के बीच हमें यहाँ पे अपनी डार्क लाइन ड्रॉ करनी है THREAD के लिए। और आपको पता ही है इसके बाद हमें यहाँ से 2 सेंटीमीटर पे डार्क लाइन लेनी होती है। यहाँ पे हमारी THREAD एंड होती है और यहाँ से हमारा कंटिन्यू का साइन जो कि डार्क होगा नीचे की तरफ आता है, जो कि डार्क होगा कंटिन्यू का साइन वो भी नीचे की तरफ आएगा। और इधर और इधर की लाइन हम मिटा देंगे, जो एक्स्ट्रा लाइन होती है इधर जो बाहर गई है ड्राइंग से, इसको मिटा देंगे। अब हम इसका यहाँ से यहाँ का एंगल, यहाँ से यहाँ जो पिच है इसको लिख देंगे। ये पिच होती है हमारी 5 सेंटीमीटर।
अगर आप इसको नाप के भी देखेंगे तो ये 5 सेंटीमीटर होगी इस क्रिस्ट से इस क्रिस्ट के बीच की दूरी। ठीक है गाइस,
अब इसके बीच का भी एंगल हम यहाँ पे ड्रॉ करके दिखा देंगे। 47.5 इसका एंगल होगा, 47.5 डिग्री। इसमें यहाँ पे दोनों तरफ से हम कटिंग दिखाएंगे। ठीक है गाइस, और यहाँ पे इसकी डेप्थ हम शो कर देंगे। यहाँ पे हम दिखाएंगे 0.36 D होता है, या आप डायरेक्ट इसका आंसर भी लिख सकते हैं 1.34 सेंटीमीटर। और यहाँ पे आपको डेप्थ दिखानी होगी, डेप्थ है आपकी 5.68। बीच में आप बाकी सारी हैचिंग कर देंगे। आपको एक बात ध्यान रखना है, क्वेश्चन करते हुए आपको ये सारा का सारा ड्राइंग शीट पे दिखाना है। ठीक है गाइस, बाकी इसकी हैचिंग करनी है अभी। आपको पता है हैचिंग कैसे करते हैं, वीडियो थोड़ा यहाँ पे फास्ट कर देता हूँ।
तो इस तरीके से गाइस आपकी ये ड्रॉ हो चुकी है हमारी B.A. THREAD. इससे रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन आंसर हो तो आप मुझे नीचे दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और अगर आपको इसी टाइप के और क्वेश्चन करने हो और आप क्वेश्चन चाहते हो तो जो नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में भी शो हो रहा है उसमें आप मुझे व्हाट्सअप करके कुछ भी पूछ सकते हैं। तो इस तरीके से हमारी THREAD ड्रॉ होगी। मैंने आपको बताया था जो टॉप पोर्शन होता है इसमें हैचिंग नहीं होती, और जो टॉप पोर्शन बॉडी के अंदर होता है उसमें हैचिंग होती है, क्योंकि वो कट के कहीं नहीं जाता, बाहर का पोर्शन कट के अलग हो जाता है। तो आप चाहे उसको मिटा भी सकते हैं, आप चाहे ऐसे रख भी सकते हैं। ऐसे रखने में अच्छी बात यह है कि एग्जामिनर समझ जाता है कि बच्चे ने कैसा हमारा ड्रॉ किया है। तो इस तरीके से आप बट्रेस THREAD बना सकते हैं जैसा आपको दिख रहा है।